Hello everyone, नमस्कार, मैं हूँ बिनाय और आप देख रहे है पोपटी पोवाइडर अभी हम आपको 3BH का फ्लाइट दिखाने के लिए आ हैं जो 1781 स्कौर फिट का दो मास्टर बेडरूम के साथ 3BH का फ्लाइट है उसके साथ आपको ओपिन टेरिस का एरिया मिलने जा रही है पार्किंग से लेके टोटल चीज़े वीडियो का लाज तक बने रहे हैं यह दखिए यह आपका एक लिप्ट का एरिया हो गया यह आपका एक सीड़ी का एरिया हो गया फिनिसिंग हो रहा ही है फाइनल स्टेज़ पे है नीचे आपका पुरा कम्प्लीट हो चुका है जी पलस दी पलस जी पलस 6 की बिल्डिंग है जिसमें यह आपका छठा फ्लोर पे ओपन टेरिस के साथ फ्लैट मिलने जा रही है यह देखिए इसमें चार फ्लैट है चार फ्लैट के साथ ओपन टेरिस का एरिया मिले जा रही है यह आपका एक सीड़ी था यह लिप्ट का एरिया दिखा दिए दो लिप्ट दो सीड़ी इस प्रोजेक्ट में है project billing में दो गलोग का project है यह देखे दूसरा lift का area यह हो गया और दूसरा city का area यह हो गया जो कि दूसरा city पुरा complete कर दिया गया है finishing का bug चल रहा है flat almost complete के कगार पे है सबसे पहले हम open terrace का area दिखाते हैं यह देखे यह आपका यहां से open terrace का area आपका start होता है जो सामने दो गेट नजर आ रहा है ये दो फ्लैट है 1781, 1781 असपार फिट का वहां तक आपका open terrace का area है और यह जो दोनों gate के बीच से और यहां पे spiller के divide हो जाएगा दोनों flat का अलग-अलग open terrace का area हो जाएगा तो आपका एक flat का open terrace area ये मिलने जा रही है ये पूरा area जो आप देख रहे है open terrace वही complete करके दिया जाएगा आपको और दूसरा flat का open terrace का area ये है लंबाई देखा भी आपने, अब हम चोलाई आपको दिखा रहे है आप इसको penthouse भी कहा सकते हैं चुकि ये आपका open छथ भी आपको मिलने जा रही है जो कि आप यहां से सीड़ी लग जाएगा आप अपना सीड़ी लगा के open छथ भी हो सकता है और ये बैपास के बिलकूल बगल में है, 70 feet के पास है बैपास है, बैपास हो गया ये बैपास हो गया, ये ज़श्ट भगल में आपका बेवर मोल हो गया ये दखिए बेवर मोल के पास जो बिल्लिंग बन लगी ये है और इसके बगल में यहां से आपका main entrance आती है पचास मीटर की यानि बैपास है, पचास मीटर की distance से ये flat है ज़श्ट सामने में आपका amirth hotel है, ये देखिए आपका सामने में amirth hotel दीख ला है चितकोहरा मार्केट यहां से 200 मीटर का distance से है और ये देखिए ये सामने में जो गरदानी बाग में जो government apartment बन रही है जो quarter बन रही है, ये सामने में बगल में हो गया, आपका just बगल में पतना जक्सन की बात करेंगें तो यहां से मत रही है चार किलोमीटर की distance से पतना जक्सन परने जा रही है और ये आपने open terrace का area देखे हैं और यहां से ये देखिए ये आपका shadow दिया हुआ है मान के चलिए कि सुरस्टेंड बगएर आप यहां पर रख सकते है बरसात्य से बचने के लिए भी दिया हुआ है पूरा आपका दरवाजार के सामने और ये दखिए एक वारे आप फिर से दखिए ये आपका पूरा का पूरा जो area आपको दिख रहा है ये ओपन टेरिस का area है ये पिलर के बगल से इस साइट से ये पूरा का पूरा area जो है आपका ओपन टेरिस का area है जो कि फिनिसिंग करके आपको दिए जाएए और ये आपका 3BH का flat है जो कि दो master bedroom के साथ है यहां से आपका main flat का entrance होता है ये देखिए ये आपका drawing hall का area हो गया drawing hall के space की बात किजिएगा तो 20 by आपका 12 feet का drawing hall का area है इसमें complete है और 4 feet आपका 5 feet आपका यहां पे बाहर में जो है निकाला गिया है छज़ा ये drawing hall का L safe में flat है आपका ये देखिए आपके dining hall का space है यहां से dining hall space चलू होती है dining hall के space की बात करेंगे तो 16 by 8, 16 feet लंबा और 8 feet 14 dining hall space है बिल्कुल ही spacious flat है यहां पे washing machine बगएर के लिए point दिया हुआ है और यहां से आपका ये balcony सुरूवत ये देखिए ये आपका balcony का area हो गया जो dining hall के साथ है और ये just आपका यहां से bypass की looking आती है ये बगल में आपका bypass दीख रहा है just ये bypass की looking आती है ये देखिए bypass के बाद just दो plot के बाद आपका ये flight होता है ये आपका kitchen का area है इगारा भाई छे का आपका kitchen है ये kitchen भी बिल्कुल spacious है अप्रोक्समेट इगारा भाई छे या साथ फित का होगा छे से जादा है ये साड़े छे या साथ फित का आपका kitchen का इगारा है area हो रही है और ये आपका common toilet का area होगा है टाइस पर गर इसका लगा हुआ है रखा हुआ है कल लगने जा रही है खल से परसुमेट एक से दो दिन में आपका इसका इसका इगा टाइस लग जाएगा common toilet के space की बात करेंगे तो आपका 12 feet लंबा और 5 feet 16 है यानि बारा बाई 5 का आपका common toilet का area है तो बिल्कुल ही है spacious common toilet है और ये पहला bedroom हो गया east tracing flat है ये इस bedroom की side की बात करेंगे तो 16,26,10 feet का आपका bedroom का area है और जिसके में आपका दोनों side balcony बाल्कॉन ए विंडू है दो दो साइड बिल्डू का area दिया हुआ है जिसमें की एक बिल्डू आपका बैपास की तरफ कुलती है और दुसरा आपका open terrace की तरफ कुलती है यहां साफ़ा open terrace की तरफ बिल्डू कुलती है सुल्ला फिट लंबा और लगवग एग्यारा फिट चौला आपका पहला bedroom हो गया यहां पे कुछ common space दिया हुआ है जहां पे आप interior work करा सकते हैं बादो बगर काम यहां पे आप करवा सकते हैं अच्छागास आपका space दिया हुआ है इन फिट के बाद भी आपका लगवगा फिट का space दिया हुआ है interior work करने के लिए और यह आपका दूसरा room और पहला master bedroom है इस bedroom की size की बात करेंगे तो 13 वा इगारा का आपका यह bedroom है master bedroom जो की 13 फिक लंबा और इगारा पे चौला master bedroom है और जिसके साथ यह देखिए आपका अन्वीरा के लिए भी जगर दिया हुआ है यहाँ पे window और balcony सारा है जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं और यह देखिए यहाँ पे आपका common space है अन्वीरा के लिए यहाँ भी जगर दिया हुआ है दोनों side आपका अन्वीरा के लिए विए अस्पेस है आप यहाँ पे वासिंवर्शी बगेरा रख सकते हैं यह बोडरों का काम करवा सकते हैं अच्छा खासा the space आपका दिया हुआ है और यह साथ बाई पाच का आपका इसका साथ अटेच बाक्रूम का अरिया है बाक्रूम में टाइल से लगना बाकी है टाइल से लगना चल रही है और लोड़ी दो से तिन दिन में यह भी कंप्लीट हो जाएगा साथ में बाईरिंग का भी काम चल रहा है डेलेस सिस्टम हो चुकिया आ। और ये दखीए आपका बाल, कोनी का इस खाय गया है। जस्ट बगल में आपका बेउरमोल हो गया। है सामने में आपका अनीसाबाथ यहां से 500 मितर की इस्टिंस पर नीशाबाद हो गया है यह दखे जो इस निशाबाद के पास पास प्लेंट THE goose नो के विल्लींग का फ्रण्ट विउ है यहां पर पार्किंग जो है पार्क का एरिया और मंदिर बन के आपको मिलेगा अब यह मैं आपको वीडियो ट्राइट बने रहे हैं, पार्किंग का एरिया दिखाने जा रहा है, जिसमें सारा चीज़तु भी आपको दिखाने जा रहा है कि अद ईया है, दूनों चीज़ए भी हम आपको दिखाने जा रहे तो 16 भाई 11 का है, जी बिल्कुर सही सुना आपने यहाँ पे 16 फिट है और यहाँ पे एप्रोक्सिमेट 13 फिट है, यहाँ पे आपका 16 फिट लंबा बेडरूम हो गया, और 11 फिट 14 बेडरूम हो गया, और इस बेडरूम के साथ भी आपका एक बाथरूम है, 8 भाई 5 का, यह द यहाँ आपका जो है, बालकोनी का एरिया हो गया है, जो कि आपका फ्रंट व्यू बालकोनी है, तो यह आपने थिरी भी एज का फ्लैट देखे हैं, जो कि 87-81 का फिट वे बना हुआ है, दो मास्टर बेडरूम के साथ, जिसके साथ आपका उपें टेरिस का एरिया भी आपक आपको दिखाया है, और वीडियो का लाज तक बने रहे हैं, विजश्ट जा रहे हैं, वह आपको पार्किंग का एरिया पुड़ा दिखाने जा रहे हैं, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और किसी भ आपको फ्लाइट का कोश्ट लगेगा, यानि कि 1781 एंटु बार्साइब का रेट लगेगा आपको, ओपन टेरिस का एरिया आपको साथ में फिरी में दिया जाएगा, यह दखिए, बिल्लिंग का फ्रांट व्यू हुआ प्रोजेक्ट का, यहाँ पे आपको मंदिर बनके मि मिलेगा, यह होजा भी त्यार किया जा रहा है, यहाँ पे इंट्रेंस गेट रहेगा, और एक उसाइट, दोनों साइट इंट्रेंस और एक जीट गेट होगा, और यह देखिए, मंदिर, बनना है भोला हुआ के, रखा हुआ है, तो इस लोकेशन में आपको मंदिर भी त्य क्यारा साइट से 15 फीट का ड्राइवे छोडा हुआ है, यह देखिए, आपका दो फ्लोर जो पारकिंग है, तो बेस्मेन पारकिंग के लिए यहाँ से ड्राइवे होगा, यह होगा, दो फ्लोर में पार्किंग है, बेस्मेंट और ग्राउन, अब आपको बेस्मेंट भी हम दिखाने जा रहे हैं, पर ग्राउन फ्लोर की पार्किंग दिखाते हैं, यह दिखिए यह ग्राउन फ्लोर है, यह ग्राउन फ्लोर की पार्किंग है, एक ब्लोक में टोटल 44 फ्लेट है, एक पूरा का पूरा एरिया आपका एक ब्लोक का ग्राउंड फ्लोर का पार्क है, वीडियो के लाज तक बने रहे हैं, यह आपका एक सिधी का एरिया हो गया, जो बेस्मिन के लिए भी जाती है, एक सिधी पूरा बनके कम्प्लीट है, यह लिप्ट का एरिया हो गया, एक सिधी आपका यह हो गया, जो में सिधी है, और यह लिप्ट का एरिया हो गया, और यह पूरा का पूरा एरिया आपका पार्किंग का एरिया हो गया, प्रिस्ञ का ए ब्लोक में बर्ग चल रही है, और वी ब्लोक में क्प्लीट होके आपको नाट हैंडवर हो जागी, और वी ब्लोक में construction चल रही है दिसंबर तक यह आपको hand work हो जागा यह देखिए पच्छा फ्लोर ढलाई हो रहा है यह बी ब्लोक अप्न ही हो है चोटा फ्लोर में brick work का बर्फ काम चाली है और यह 40 फिट का आपका जो है दीश में दूनों ब्लोक के दीश में तिशने यहां पर बेस्मेंट में जाने के लिए देखिए यह यहां बन रही है यहां से भी आप बेस्मेंट में जाएगा चारत तरफ 15 फिट का ड्राइवे चला हुआ और यह बी ब्लोक का पार्किंग है एक सीड़ी का एरिया आपका यहां है बी बलोक के एक लिफ्ट आपका इस लोकेशनल बन रही है और दूसरा लिफ्ट आपका इधर है दूसरा सीड़ी आपका सामने है और यह पूरा पार्किंग है रही है यह बिल्ली का प्रोजेक्ट अपको बैक साइड व्यू है यह देखें पुरा स्थे छोड़ा हुआ है ड्राइवे और ग्रीन एरिया यहां पर बन के आपको मिलेगा और यह देखें जश्ट वगल में बैपास है एक प्लॉट के बाद आपका यह बैपास है जो ट्रक लगी है गाड़िया जा रही है यह बैपास है यह जो है बैपास का मैरेज हॉल है और यह देखें आसा हीरो आपका सामने है यह आपको बिलिंग दीख रही है यह बैपास के उस तरफ नहीं यह यो बैपास के लुटिंग बीलिंग है और दे जो प्रोजेक्ट है उसक टरफ me water no साइद मे ए कि उलियन है और आपका आपका सेमातर 50 मीटर का दिश्टेंस पर आपको से थोज से पहले अमीट होटल का पोजीट साइट में है और ये देखे भी हम लोग बेस्मेंट में जा रहे है तो बिल्कुल ही प्राइम लोकेशन में ही है यहां से पटना जक्सन मात्मस 4 किलोमेटर का दिस्टेंस पे है एरपूर्ट आपका रहाई किलोमेटर का दिस्टेंस पे है मुखमांत्री आवास आपका रहाई किलोमेटर पे है बेली रोट टीन किलोमेटर की दिस्टेंस पे यह दखे यह आपका बेस्मेंट का पार्किंग है पूरा यह आपका basement का parking हो गया यह B block का basement का parking है और आगे में आपका A block का basement का parking है यह पूरा basement आपको complete करके parking complete करके दिये जाएगा बासिंग सेंटर से लेकर सारा चीज आपको यहाँ पे लगा के दिये जाएगा तो जिनको भी इस location में flat purchase करना है स्क्रीन पे numbers हो रहा होगा इस number पे call कीजिए side visit कीजिए चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए कुछ ही units बचा हुआ है जल्दी से flat पर purchase कीजिए अगर जिनको लेना है चुकि rate बढ़ने वाली है चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए यह देखिए यह bear mode हो गया अब इधर अनिसाबाद कीजिए चैनल जाते हैं इस तरह आपका व्योर की तरफ चला जाता है और यह कंकडबा की तरफ चैनल जाते हैं यह सामने में देखते हैं यह green color का hoarding है इसके आगे आपका blue color का hoarding है बुलुकार का hoarding के पागल से ही लेप यानिकी पूत्तर किसोई जाना है और मात्र बैपास से 50 मिटर की दिस्टेंस तरह प्लाइट है प्लाइट